हेलो फैंस वेलकम टो वर यूट्यूब चैनल लाइफ एक्स नमस्कार दोस्तो आपका हमारे यूट्यूब चैनल लाइफ एक्स पर हार्दिक स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको निवेदन करना चाहेंगे कि अगर आपने हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सकाइब नहीं किया है तो किर्प्या पहले इसे सब्सकाइब करें और हमारे चैनल पर एविलेवल बेल आइकन को एनेबल जूर करें ताकि हमारी आने वाली अगली वीडियो के बारे में आपको यूही जानकारी मिलती रहे तो चलिए दोस्तो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तो आज हम लाइफ एक्स पर आपको बताएंगे वास्तुसवंदी एक महतकुन जानकारी जी हाँ दोस्तो आज हम आपको को इस वीडियो में बताने जा रहे हैं के बूल कर भी सुबह उठकर किन चीजों को नहीं देखना चाहिए जिस्से की नुकसान होता है दोस्तों शास्त्रों में कहा जाता है कि अगर आपके दिन की शुरुआ सही से हुई तो पूरा दिन आपका अच्छा बीटता है लेकिन सकता है कि कितनी जल्दी ये दिन बीते जिससे की ये खराब स्थीति खतम हो जाए हमारे जीवन में कई ऐसे चीजे होती हैं जिने अंदेखा कर देते हैं कभी लेकिन इनका सीधा असर आपके जीवन पर किसी न किसी तरीके से पढ़ता ही है वास्तु शास्तर में कुछ उप आयों के बारे वे नंबर एक वास्तु शास्तर में बताया गया है कि सुबह उठकर कभी भी आइना ना देखें अगर आपने ऐसा किया तो दिन बर आपके सार नकरात्मक चीजे होगी जो की आपको दुखी करेगी नंबर दो कोशिश करें कि सुबह उठते ही किसी का भी चहरा ना देखें कब किसका चहरा आपके लिए अशुब साबित हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकते नंबर तीन अपने दिन की शुरुआत अपने इस्ट देव के द्यान से करें उनके दर्शन करें इससे आप पर सकरात्मक परवाब पड़ेगा साथ ही आपका दिन अच्छा बितेगा नंबर चार सुबे उठते ही अगर शंक या मंदिर की गंटियों की अवाज सुनाई दे तो यह आपके बीतर सकरात्मक उर्जा का संचार करती है नंबर पांच, कोशिश करें कि सुबे सुबे आप ऐसी तस्वीरे देखें जो आप सकरात्मक परवाब डालें जैसे की नारियल, शंक, मौर, हंस या फूल आदी नंबर छे, सुबे के समय नाष्टा करने से पहले किसी पशु या किसी गाव का नाम नहीं लेना चाहिए, इससे दिन अच्छा नहीं बीटता है नंबर साथ, बिस्तर से उठने के बाद सबसे पहले अपने हाथों को देखना चाहिए, ऐसा करना बहुत ही अच्छा मना जाता है और यह काम कुछ लोगों की नीमित दिन चर्या का हिसा भी होता है हमें सबसे पहले अपना हाथ देखकर प्राते समर्न मंतर बोलना चाहिए इसके बाद अपने हाथों को खोल कर हथेलियों को द्यान से देखें लेकिन आपके दिमाग में यह बात जरूर आती होगी कि हम सबसे पहले अपने हाथों को क्यों देखते हैं क्योंकि हम हाथों से अपने करम करते हैं और यही हमें अपने करमों का फल देते हैं इसलिए सुबह उठकर अगर हम अपने हाथों को देखते हैं तो हमारा सारा दिन अच्छा बीतेगा तो दोस्तों ये था हमारा आज का टोपिक जिसमें हमने आपको बताया कि बूल कर भी सुबह उटकर इन चीजों को नहीं देखना चाहिए वरना इससे आपका नुकसान हो सकता है उमीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए अगर आपको ये वीडियो फायदे मन लगें तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जूशेक करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ज़्यादा लोग तक इस जानकारी को पहुंचाएं लाइक एंड कमेंट करके अपना फीडबैक भी दे और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना मत बूले कीप शेरिंग एंड कीप स्पोर्टिंग अस हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और नही वीडियो के साथ थैंक्स फोर वाचिंग